अस्सलामुअलैकुम। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Kandi Gosh। उसके लिए मैंने चिकन के छोटे छोटे पीस करके ले ली हूँ। इसमें मैं डालूँगी टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद मैं डालूँगी वन टेबल स्पून चिकन मसाला, टू टेबल स्पून मैदा, टू टेबल स्पून इसमें डालूँगी कॉर्नफ्लावर। एकदम ये सिंपल और इजी रेसिपी है। ये सब चीज़ आपको आपके घर में मिल जाएगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी half teaspoon red chilli powder और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए और रेड चिली पाउडर भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालें। इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। मिक्स करके मैं इसको सिर्फ दस मिनट के लिए रखूँगी। आप चाहे तो ज़्यादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं। तो देखिए अभी हमारे चिकन अच्छे से रेडी हो गया है। तो इसमें कि हम पतली पतली ऐसा कांडी लेंगे और उसमें एक एक करके चिकन को डालेंगे। तो इस तरीके से चिकन को डाल के ये देखिए ये हो गया। ऐसे ही सब चिकन को कर लेंगे। अब एक पैन गरम करेंगे। उसमें मैंने थ्री टेबल स्पून ऑयल डाली हूँ। ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो गया है। तो अब इसमें एक एक करके हमारे Kandi Gosh डाल देंगे और इसको डालने के बाद मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। तो इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे रख के एक तरफ से सात से आठ मिनट तक का पकाई हूँ। तब ये एक तरफ से रेडी हो चुका है। फिर दूसरी तरफ से भी इसको अच्छे से पका लेंगे सात से आठ मिनट तक का। और आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिए चिकन हमारा तैयार हो चुका है। अभी मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। मैंने सारी Kandi Gosh प्लेट में निकाल ली हूँ। मैंने ये अमूल की चीज़ ली हूँ। अभी मैं इसको इस पर क्रश करके डालूँगी। तो ये आपके ऊपर है, आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, वरना स्किप कर दिए। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी ज़रूर बताइए। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।